नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे स्ट्रेस यूरिनरी इनकॉन्टिनेंस की। दोस्तों, महिलाओं में यूरिन लीक की समस्या बहुत कॉमन है। बहुत सारी महिलाएँ इसको बढ़ती उम्र का भाग ही मान लेती हैं और इसको ऐसे ही इससे सफ़र करती रहती हैं। Over a period of time इस यूरिन लीक होने के कारण स्किन एक्सकोरिएशन, डर्मेटाइटिस, कई तरह के यूरिन इन्फेक्शन और एक सोशल स्टिग्मा यानी कि low self esteem, low confidence, परिवार में कोई फंक्शन हो रहा है तो अटेंड नहीं करना चाह रहे, इस तरह की प्रॉब्लम्स से पीड़ित रहती हैं और हेल्प नहीं लेती। तो इस वीडियो के माध्यम से हम यही बताना चाह रहे हैं कि ये एक ट्रीटेबल कंडीशन है, इसका इफ़ेक्टिव इलाज उपलब्ध है। बहुत तो सारे केसेस में सिंपल चीज़ों से ही बिना सर्जरी के भी इसकी ट्रीटमेंट की जा सकती है। तो स्ट्रेस इनकॉन्टिनेंस की जहाँ तक मैं बात करूँ तो थोड़ा सा हमें अपने पेशाब के जो निचले मूत्र मार्ग का जो संरचना है इसको समझना पड़ेगा। पेशाब का जो निचले मूत्र मार्ग का तंत्र है पूरा, इसमें तीन चार चीज़ें मुख्य होती हैं। एक तो पेशाब की थैली, फिर इससे निकलने वाली पेशाब की नली और इनको सपोर्ट करने वाली मांसपेशियां, फेशिया, लिगामेंट्स और हड्डियां। पेल्विस में हड्डियां होती हैं, उससे जुड़े लिगामेंट्स होते हैं और फेशिया और मांसपेशियां होती हैं जो कि पेशाब की थैली को सपोर्ट करती हैं। इनको पेल्विक फ्लोर कहा जाता है, जिसके ऊपर पेशाब की थैली स्थित होती है। अब इसको कंट्रोल करने वाली स्पाइनल कॉर्ड, हमारी जो रीढ़ की हड्डी है, वहां से कुछ नसें ऐसी निकलती हैं जो कि पेशाब की थैली को कंट्रोल करती हैं। कब पेशाब करना है, जब इच्छा होती है तो ये नसें कमांड देती हैं तो पेशाब की थैली सिकुड़ती है, तो पेशाब का निकास हमारे निचले मूत्र मार्ग से बाहर की तरफ हो जाता है। और कब यूरिन को स्टोर करना है, पेशाब नहीं करने की इच्छा हो रही है तो लो प्रेशर में पेशाब की थैली में पेशाब को स्टोर करना है। ये चीज़ें भी पेशाब की थैली के मस्कुलेचर और उसको सप्लाई करने वाली नर्व्स निर्धारित करती हैं। तो जब किसी भी बीमारी के कारण ये मांसपेशियां, ये नर्व्स या इनका सपोर्ट सिस्टम खराब हो जाता है, तब हमें यूरिन लीक की समस्या चालू हो जाती है। तो आइए जानते हैं कि स्ट्रेस इनकॉन्टिनेंस के कारण क्या है, यानी यूरिन लीक होने के मुख्य कारण क्या है।
सबसे बड़ा जो कारण है स्ट्रेस यूरिनरी इनकॉन्टिनेंस का, वो है प्रेगनेंसी एवं चाइल्ड बर्थ। महिलाओं में स्पेशली जिनमें बार बार डिलीवरीज हुई हैं, स्पेशली वजाइनल डिलीवरी हुई है, इन महिलाओं में जो हमारे पेल्विक फ्लोर के मसल्स होती हैं वो वीक हो जाती हैं over a period of time. तो ये वीक होने के वजह से हमारे पेशाब की थैली को सपोर्ट नहीं मिल पाता है। स्पेशली जब हमारे पेट का pressure बढ़ता है, यानी कि हम जब खांसते हैं, छींकते हैं, उस समय स्पेशली जो है नीचे का सपोर्ट ना होने की वजह से पेशाब की थैली से यूरिन का लीक चालू हो जाता है। अब ये यूरिन लीक जो है कुछ ड्रॉप्स का भी हो सकता है या काफ़ी ज़्यादा भी हो सकता है। जिनको ज़्यादा लीकेज होता है अक्सर वो पैड का इस्तेमाल करते हैं। प्रेगनेंसी और चाइल्ड बर्थ में सिजेरियन सेक्शन अगर होता है तो उसमें इस तरह की समस्या नहीं आती है। नॉर्मल वजाइनल डिलीवरी में ये समस्या ज़्यादा आती है। स्पेशली ऐसे मरीजों को, ऐसे मरीजों को जिनको डिलीवरी के समय कोई परेशानी हुई है, मसलन ऑब्स्ट्रक्टेड लेबर हुआ है या प्रोलॉन्ग लेबर हुआ है, यानी कि डिलीवरी में ज़रूरत से ज़्यादा समय लगा है, या बच्चे का वज़न बहुत ज़्यादा है, पेल्विस कैविटी महिला की छोटी है तो उसमें से जब निकलते हैं तो कुछ डैमेज हमें होने की समस्या रहती है, या कुछ महिलाओं को डिलीवरी के समय एपिजियोटॉमी लगाकर यानी कोई कट लगाकर जो है बच्चे को बाहर निकालने की ज़रूरत पड़ी, या फॉर्सेप्स का इस्तेमाल करके बच्चे को बाहर निकालने की ज़रूरत पड़ी है, तो ऐसे मरीजों में स्ट्रेस यूरिनरी इनकॉन्टिनेंस की समस्या अधिक होती है। तो ये एक मुख्य कारण हो गया। दूसरा, हार्मोन थेरेपी। अगर आप किसी भी वजह से ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव पिल्स ले रहे हैं या किसी भी एस्ट्रोजन प्रोजेस्टेरोन हार्मोन का इस्तेमाल कर रहे हैं तो आपको स्ट्रेस इनकॉन्टिनेंस होने की समस्या ज़्यादा होती है। तीसरा मुख्य कारण जो है वो है स्मोकिंग। धूम्रपान करने वाले व्यक्तियों में स्ट्रेस इनकॉन्टिनेंस की समस्या ज़्यादा होती है। धूम्रपान किसी भी प्रकार से अगर टोबैको का इस्तेमाल कर रहे हैं आप तो उनमें ये ज़्यादा होता है। दूसरा मुख्य कारण जो है वो है ओबेसिटी यानी मोटापा। मोटे लोगों में नॉर्मल लोगों वजन, आइडियल बॉडी वेट जिन्होंने मेंटेन कर रखा है उसके कंपैरिजन में स्ट्रेस इनकॉन्टिनेंस की समस्या अधिक होती है। इसके अलावा पांचवें या छठे दशक में पुरुषों में खासकर जिनको प्रोस्टेट की समस्या है या प्रोस्टेट कैंसर के लिए उपचार कराया है, रेडिकल प्रोस्टेटेक्टमी ऑपरेशन कराया है, या कोई भी प्रोस्टेट से रिलेटेड सर्जरी हुई है, तो उनमें भी इनकॉन्टिनेंस की समस्या, स्ट्रेस इनकॉन्टिनेंस की समस्या रहती है। हालांकि इस सर्जरी के बाद जनरली ये incontinence over a period of time simple Kegel exercises या इस तरह की कंजर्वेटिव मेजर से ही या over of the period of time वैसे भी धीरे धीरे ये ठीक हो जाता है।
इसके अलावा मैं बात करूँ स्ट्रेस इनकॉन्टिनेंस की तो जो न्यूरोलॉजिकल डिजीज़ से पीड़ित लोग हैं, जिनमें लंबे समय से कोई जैसे पार्किंसन डिजीज़, स्ट्रोक है या मल्टीपल स्क्लेरोसिस है, इस तरह की कोई न्यूरोलॉजिकल बीमारी या स्पाइनल कॉर्ड इंजरी हुई हुई है, तो इस तरह की बीमारियों से पीड़ित लोगों में भी स्ट्रेस यूरिनरी इनकॉन्टिनेंस अधिक होता है। तो ये थे कारण स्ट्रेस इनकॉन्टिनेंस के। तो आइए जानते हैं कि जब ये हमें डायग्नोज हो जाता है स्ट्रेस इनकॉन्टिनेंस तो आगे हमें क्या करना होता है। तो सबसे पहले तो यूरोलॉजिस्ट ही सही डॉक्टर हैं इसको ट्रीट करने के लिए। अपने यूरोलॉजिस्ट से मिलिए, वो आपकी पूरी हिस्ट्री लेते हैं, पूरा आपका डायग्नोसिस पक्का करते हैं, फिर आपको एग्जामिन करते हैं। इस पर्टिकुलर बीमारी में बहुत ज़्यादा कोई टेस्ट करने की आवश्यकता नहीं होती। ज़्यादातर केस में यूरोलॉजिस्ट के ऑफिस में ही एग्जामिनेशन के दौरान खांसी कर कर, छींक कर जो है स्ट्रेस यूरिन इनकॉन्टिनेंस काफ़ी एपेरेंट होता है, तो इसमें कोई बहुत बड़े टेस्ट की ज़रूरत नहीं होती। सिंपल यूरिन एग्जामिनेशन और एक अल्ट्रासाउंड ही काफ़ी होता है रूल आउट करने के लिए कोई और चीज़ हम मिस तो नहीं कर रहे हैं। बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड जो केसेस होते हैं उनमें फिर यूरोडायनेमिक स्टडी वगैरह टेस्ट करने की ज़रूरत कभी-कभी रेयर केस में पड़ती है। तो ये हो गया असेसमेंट। आइए जानने की इसमें ट्रीटमेंट के पद्धतियाँ क्या-क्या है। ट्रीटमेंट की मैं बात करूँ तो पहले तो कंजर्वेटिव मेजर्स या लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशंस इसमें अहम होते हैं। सबसे मुख्य भूमिका जो होती है वो पेल्विक फ्लोर रिहेबिलिटेशन थेरेपी की होती है। जब आप स्ट्रेस इनकॉन्टिनेंस के साथ जाते हैं तो शुरुआत में आपके यूरोलॉजिस्ट आपको कुछ पेल्विक फ्लोर एक्सरसाइजेस सिखाते हैं। साधारण भाषा में इनको कीगल एक्सरसाइजेस भी कहा जाता है। बेसिकली आपके पेल्विक फ्लोर के मसल्स को टाइट करना और उसको टाइट करके ही मेंटेन रखना, यही एक एक्सरसाइज है। यूजुअली हम कहते हैं कि इन मसल्स को टाइट करना है, एक से लेके दस तक गिनना है, उतने टाइम तक इस मसल को टाइट ही रखना है, फिर धीरे धीरे करके दस से एक तक गिनते हुए इस मसल को रिलैक्स करना है। ऐसे एक्सरसाइजेस सुबह आठ से दस बार, दोपहर को आठ से दस बार, रात को आठ से दस बार कर लें तो इससे हमारे स्ट्रेस इनकॉन्टिनेंस को कंट्रोल करने में काफ़ी इंप्रूवमेंट मरीजों को इससे महसूस होता है। पेल्विक फ्लोर एक्सरसाइज एक चीज़ हो गई। उसके अलावा अपना बॉडी वेट अगर आप कम करने में कामयाब हो जाते हैं तो इससे भी यूरिनरी इनकॉन्टिनेंस को रोकने में काफ़ी हेल्प होती है। तो बॉडी वेट का नियंत्रण एक मुख्य भूमिका निभाता है यूरिनरी इनकॉन्टिनेंस को कंट्रोल करने में। जितना ज़्यादा आप अपने आइडियल बॉडी वेट के करीब पहुंचेंगे, यूरिनरी इनकॉन्टिनेंस के एपिसोड जो है उतने ज़्यादा कम हो सकेंगे। इसके अलावा अगर आप धूम्रपान करते हैं तो उसे बंद कर दीजिए।
इसके अलावा फ्लूइड थोड़ा सा रिस्ट्रिक्ट करना होता है। चाय, कॉफ़ी और ज़्यादा इरिटेंट जो ब्लैडर इरिटेंट चीज़ें होती हैं, अधिक मसाले वगैरह, इस चीज़ की, इस तरह की चीज़ें अवॉइड करने से भी हमारे यूरिनरी इनकॉन्टिनेंस को कंट्रोल करने में काफ़ी राहत मिलती है। जब ये सारे कंजर्वेटिव मेजर्स फेल हो जाते हैं, तब हमें क्या करना होता है? तो दोस्तों, स्ट्रेस इनकॉन्टिनेंस जब सीवियर होता है, मॉडरेट टू सीवियर होता है, तो हालांकि कुछ दवाइयाँ ज़रूर अवेलेबल है, लेकिन दवाइयों का सक्सेस रेट बहुत ज़्यादा नहीं है। फिर भी कुछ ऐसी दवाइयाँ हैं, डुलॉक्सिटिन वगैरह, जो आइडियली पहले तो ये एंटी डिप्रेसेंट के रूप में इस्तेमाल होती थी, पर इनका स्ट्रेस इनकॉन्टिनेंस को कंट्रोल करने में भी रोल पाया गया है। तो इनका ट्रायल हम लगभग एक से डेढ़ महीने के लिए देते हैं और इस बीच में अगर इम्प्रूवमेंट आ जाता है तो मरीज़ को दवाइयों पे ही रखते हैं और पेल्विक फ्लोर के एक्सरसाइजेस सिखाते हैं। और इनसे अगर कोई कंट्रोल नहीं आता है, कोई फ़ायदा नहीं होता है एक महीने तक लेने के बाद भी, तो फिर मरीज को नेक्स्ट स्टेप के लिए सलाह देते हैं। नेक्स्ट स्टेप क्या है? स्ट्रेस इनकॉन्टिनेंस मैंने जैसे बताया, जो निचले मूत्र मार्ग की संरचना है उसमें पेशाब की थैली के मुंह और पेशाब की नली के नीचे का जो सपोर्ट है मांसपेशियों का, वो वीक हो गया है। तो ऑपरेशन अगर करने की बात आती है, जो लास्ट रिजॉर्ट होता है वो सर्जरी या ऑपरेशन ही होता है। तो इसमें हम इन मांसपेशियों के नीचे एक सपोर्ट रखने का काम करते हैं। अब ये सपोर्ट जो है किसी बॉडी के टिश्यूज को वहां लगाने से हो सकता है या फिर कोई आर्टिफिशियल टिश्यू यानी टेप लगाने से हो सकता है। तो आर्टिफिशियल टेप कई तरह से आते हैं, इनको मिड यूरेथ्रल स्लिंग सर्जरी कहा जाता है, trans obturator tape, TOT tape, TVT tape, इस तरह के टेप आते हैं जो आर्टिफिशियल टेप्स होते हैं, सिंथेटिक मटेरियल के बने होते हैं और ये पेशाब की नली के नीचे जस्ट लगा दिए जाते हैं, यू शेप में लगा दिए जाते हैं, ताकि जब भी हमारे पेट का pressure बढ़ता है खांसने छींकने पे, तो फिर उस समय हमारी पेशाब की थैली जब उस पर दबाव पड़ता है तो उसको पीछे नीचे की तरफ कोई सपोर्ट मिले, जिसके अगेंस्ट वो जो है सपोर्ट मिलने के वजह से पेशाब की नली जो है वो दब जाती है और फिर पेशाब का लीकेज नहीं होता है। इसके अलावा ऑटोलॉगस प्यूबोवेजनल स्लिंग एक, एक सर्जरी है जिसमें हम पेट के निचले हिस्से से जो पेट की मांसपेशियों की शीथ होती है उससे एक टेप जैसी चीज रेक्टेंगुलर आकार की हार्वेस्ट करते हैं और उसको हम पेशाब के थैली के मुंह के नीचे यानी ब्लैडर नेक के नीचे लगाते हैं, जिससे कि वही काम होता है। पेशाब की थैली का pressure जब बढ़ता है तो उस समय हमें पीछे कोई सपोर्ट मिलता है जिससे कि पेशाब की थैली का मुंह बंद हो जाता है और यूरिन लीक की समस्या नहीं होती। तो ये सर्जरी किसी भी प्रकार से की जाए उनके प्रिंसिपल सेम है। पेशाब की थैली के मुंह के नीचे या पेशाब की नली के नीचे एक ऐसा सपोर्ट डालना है जिसके वजह से बढ़े हुए प्रेशर के समय पे यूरिन लीक ना हो। ये काफ़ी कारगर सर्जरीज हैं, इनका सक्सेस रेट 90 परसेंट से ऊपर होता है। जनरली कोई मेजर समस्या नहीं होती, कुछ मरीजों को पेशाब करने में फिर दिक्कत होती है जो कि over a period of time अपने आप ठीक हो जाती है। तो स्ट्रेस यूरिनरी इनकॉन्टिनेंस एक परफेक्टली ट्रीटेबल कंडीशन है। इसको छुपाए नहीं, इसको जल्दी से जल्दी अपने यूरोलॉजिस्ट से मिलकर इसको ट्रीट कराएं और इसमें इसके कॉम्प्लिकेशंस से आप बचें। ये इसके बारे में पूरी जानकारी थी। इसके अलावा भी अगर आपके कोई सवाल है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। धन्यवाद।